Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ NEW YEAR SPECIAL recipe जिसका नाम है पनीर रोल्स। आई होप आपको ये recipe पसंद आएगी। तो आइए बिना कोई देर किए recipe स्टार्ट करते हैं।
Recipe स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon.
Paneer rolls बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है लगभग 250 ग्राम paneer. ये 200 से 250 ग्राम के करीब paneer है। ये होममेड paneer है, इसे मैंने घर पर बनाया है। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। इसे मैंने दूध की मलाई से बनाया है। इसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए हैं चार ब्रेड। आप यहाँ पर तीन ब्रेड भी ले सकते हैं, डिपेंड करेगा आपकी ब्रेड की साइज़ पर। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए kisi hui gajar, आधा चम्मच ग्रेटेड लहसुन, थोड़ी सी मटर, एक pyaj बारीक कटी हुई, दो से तीन hari mirch। आप यहाँ पर hari mirch की जगह शिमला मिर्च का यूज़ भी कर सकते हैं। छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे। हम इन ब्रेड को छोटे छोटे पीसेस में इसलिए तोड़ रहे हैं क्योंकि हमें इन ब्रेड का क्रम्बल्स रेडी करना है। ये देखिए, मैंने इन ब्रेड को छोटे छोटे पीसेस में तोड़ लिया है और अब मैंने इसे मिक्सी में पीस कर इसका एक क्रम्बल रेडी कर लिया है। ये देखिए, आपके ब्रेड क्रम्बल्स बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे ब्रेड क्रम्बल्स को एक प्लेट के अंदर निकाल लिया है। ये मुझे क्वांटिटी में थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है। आप चाहे तो इसे थोड़ा सा एक अलग प्लेट में रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। आप इसे चाय या कॉफ़ी के साथ सर्व कर सकते हैं। अब हम paneer को भी अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। आप इसे हाथ से भी क्रम्बल कर सकते हैं, क्रश कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक हो सके आप ग्रेटर मशीन का ही यूज़ करें। इससे कि हमारा paneer बहुत अच्छा बनेगा, पनीर रोल्स जो है वो बहुत अच्छे बनेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम सारे paneer को ग्रेट कर लेंगे। मैंने यहाँ पर सारे paneer को ग्रेट कर लिया है, ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इस paneer को एक बड़े से बोल या एक बड़े से बर्तन के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए, मैंने सारे paneer को एक बड़े से बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे सारी रॉ वेजिटेबल्स। हमें सारी रॉ वेजिटेबल्स को एक साथ ही इसके अंदर ऐड कर देना है। ये देखिए, मैंने सारी रॉ वेजिटेबल्स इसके अंदर डाल दी है। अब हम इसके अंदर डालेंगे लगभग एक चम्मच के करीब red chilli flakes. अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप साबुत लाल मिर्च को भी कूट कर इसके अंदर डाल सकते हैं। सॉरी फ्रेंड्स, मुझसे यहाँ पर एक वीडियो क्लिप स्किप हो गया है। उसके बाद मैंने इसके अंदर डाला था दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर और एक टेबल स्पून नमक। उसके बाद हमें एक अच्छा सा डो रेडी करना है बिना पानी और दूध का यूज़ किए हुए। उसके बाद हमें इस तरह से पनीर रोल्स बनाकर रेडी कर लेने हैं और इसे लगभग 10 से 15 मिनट तक रेफ्रिजरेटर में सेट होने के लिए रख देना है। जब तक हमारे पनीर रोल सेट हो रहे हैं तब तक हम मैदे का एक बहुत ही लिक्विड paste बनाकर रेडी करेंगे, जैसे कि हम।
आलू बड़े के लिए बेसन का करते हैं। मैदे का paste बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे दो चम्मच maida और थोड़ा सा नमक। उसका हम बिल्कुल लिक्विड paste रेडी कर लेंगे। paste रेडी करने के बाद हम रेफ्रिजरेटर से पनीर रोल्स को निकाल लेंगे। अब हम इन पनीर रोल्स को मैदे के paste के अंदर डिप करेंगे और इन्हें ब्रेड क्रम्बल्स के अंदर अच्छे से क्रम्बल कर लेंगे। अच्छी तरह से इसके ऊपर ब्रेड क्रम्बल्स लगाने हैं। उसके बाद हमें इसे लगभग आधे से एक घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देना है। अब हमें इन पनीर रोल्स को कढ़ाई के अंदर डीप फ्राई करना है। हमें ऑयल को अच्छा तेज़ गर्म करना है और मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही हमें इसे फ्राई करना है। लो फ्लेम पर हमारे पनीर रोल जो है वो फट जाएंगे और अच्छे नहीं बनेंगे। हमें इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। ये देखिए, गोल्डन फ्राई होने तक हमें इसे फ्राई करना है। देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आ गया है इसके अंदर। जब इसके अंदर ऐसी कंडीशन या ऐसी सिचुएशन आ जाए जब आप इसे बाहर निकाल लें, ये बाहर से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। यकीन मानिए ये आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। सो प्लीज़ आप मेरी recipe को इस न्यू ईयर ज़रूर ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और आपको मेरी recipe कैसी लगी कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट आपको मेरी अदर recipes की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं या फिर आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट भी चेक कर सकते हैं।
आपको मेरी अदर recipes की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाए, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं या फिर आप मेरे चैनल पर जाकर मेरी प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलूंगी आपसे अगली recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।